कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और राष्ट्रीय प्रवक्ता पार्टी के गौरव बल्लभ इस वक्त हमारे साथ हैं और चार धाम चार काम को लेकर इस बार चुनाव से पहले कांग्रेस बड़े वादे जरूर कर रही है प्रदेश में। बातचीत करते हैं। गौरव जी, चार धाम चार काम, इसको लेकर और आज आपने खास बात की स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर, एक ड्रोन आपने बात की है कि ड्रोन सिस्टम के माध्यम से ड्रोन डॉक्टर्स, कितना आसान और कितनी चुनौती इन सब चीज़ों को उत्तराखंड में?
देखिए, कोई भी नई चीज़ आप इम्प्लीमेंट करते हो तो वो इजी तो नहीं होता है, पर आपके अगर अंदर कमिटमेंट होता है, आपकी तैयारी पूरी होती है, आपके फाइनेंशियल रिसोर्स उस चीज़ के लिए एलोकेटेड रहते हैं, तो आप उसको इम्प्लीमेंट कर पाते हैं। हमने पूरे देशों का अध्ययन किया जहाँ पर इस तरह की सुविधाएं उपलब्ध है, जैसे स्वीडन में ये उपलब्ध है। तो अभी आप देखेंगे, ब्राउज भी करेंगे तो स्वीडन में अभी हाल ही में दो तीन सप्ताह पहले एक व्यक्ति की जान सिर्फ इसी कारण से बची, उसके बारे में दुनिया भर में उसकी डॉक्यूमेंट्रीज बनी। तो वही कॉन्सेप्ट हम जो हिली जो एरिया है, पर्वतीय क्षेत्र है, टेरेन मुश्किल है, वही कॉन्सेप्ट हम उस एरिया के लिए लाना चाहते हैं, ताकि 24 into seven, three sixty five days in a year स्वास्थ्य सुविधाएं हर गांव हर द्वार को उपलब्ध हो। अन्यथा क्या होता है, एक व्यक्ति मान लो पर्वतीय क्षेत्र में बीमार हुआ, बुखार भी हुआ, तो सरकार ने तो अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है पिछले पाँच सालों में हेल्थ का ख़त्म कर दिया, ना डॉक्टर है ना एलोकेशन है पैसों का। जो मैंने जानकारियाँ दी, जब साढ़े पाँच प्रतिशत कुल खर्च का स्पेंड होता था हेल्थ के ऊपर 2015-16 में, जो आज चार प्रतिशत पर ला दिया। आज मात्र प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष उत्तराखंड में पाँच रुपये अड़तीस पैसे स्वास्थ्य के रूप में खर्च होते हैं, जबकि अगर हम पड़ोसी राज्यों की तुलना करें तो वहाँ बीस से पच्चीस रुपये प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खर्च होते हैं। तो उत्तराखंड में ना तो एलोकेशन किया सरकार ने स्वास्थ्य पर, ना ह्यूमन रिसोर्स का एलोकेशन किया। Most of the specialised doctors के पद सरकारी अस्पतालों में और सामुदायिक केंद्रों में खाली पड़े हैं, सामुदायिक केंद्रों की बिल्डिंग तक नहीं है। तो इसलिए हमने एक तीन कॉन्सेप्ट सोचे, हर गांव हर द्वार स्वास्थ्य सेवाएं मुहैया कराने के लिए। नंबर वन तो टेलीमेडिसिन सुविधा का विस्तार करेंगे हर, हर सरकारी अस्पताल और ना केवल सरकारी प्राइवेट अस्पतालों में भी टेलीमेडिसिन 24 इंटू सेवन बाध्य करेंगे कि उपलब्ध हो, ताकि कभी रात को 11 बजे मेरे बुखार आए तो मैं कहाँ जाऊँ, तो एक नंबर हो जहाँ मैं अपने डॉक्टर को पूछ सकूं कि मुझे बुखार आ रहा है, मेरे को छींक आ रहा है, मेरे को ठंड लग रही है, मैं क्या करूं। तो टेलीमेडिसिन सुविधा का विस्तार करेंगे। नंबर दो, बाइक एम्बुलेंसेस को व्यापक बनाएंगे, ताकि हम ऐसे केसेस खूब पूर्व में हमने देखे कि व्यक्ति के पास एम्बुलेंस समय पर नहीं पहुंची और उसका निधन हो गया, गर्भवती स्त्रियों का निधन हो जाता है, प्रसव के दौरान निधन हो जाता है। उस कारण क्या रहा, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो है आज उत्तराखंड में इकतीस है, मतलब हर हज़ार जो बच्चे जो जन्म लेते हैं उसमें से इकतीस एक साल से पहले ही मृत्यु हो जाती है, जबकि पड़ोसी राज्यों में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट उन्नीस है। तो नंबर वन तो जैसा मैंने कहा कि बाइक एंबुलेंस का विस्तार, नंबर टू टेलीमेडिसिन और नंबर थ्री ये नोवल कॉन्सेप्ट है जिसको हम कह रहे हैं ड्रोन डॉक्टर्स। ड्रोन के द्वारा ना केवल डॉक्टर इलाज करेंगे, ना केवल मेडिसिन्स को मुहैया कराया जाएगा उन उन घरों पे जहाँ पे व्यक्ति बीमार है, बल्कि हम ड्रोन के द्वारा डॉक्टर को मान लो कोई इक्विपमेंट चाहिए, मान लो किसी का कार्डिक का पेन हुआ सुदूर इलाकों में, डॉक्टर भी उपलब्ध है पर उसके पास में मान लो इको को मेजर करने की मशीन नहीं है, तो ड्रोन के द्वारा तुरंत उसको मुहैया कराने का एक व्यापक फ्रेमवर्क लेके हम आ रहे हैं।
गौरव जी, इसके अलावा चाहे गैस सिलेंडर की बात हो, ये भी आप लोग दावा कर रहे हैं कि सरकार आती है तो 500 से अधिक नहीं होगा। इन सब चीज़ों को कैसे मैनेज करेंगे? क्योंकि चुनाव से पहले पार्टियां वादे तो ज़रूर करती है, लेकिन वो विश्वास कैसे दिला पाएंगे?
देखिए, ये जो हम जो बात कह रहे हैं इसकी तैयारी है, और तैयारी एक दिन की नहीं है, छः महीने की तैयारी है। हमने हर ब्लॉक स्तर पर जाके लोगों से राय शुमारी की और उसकी कुछ तस्वीरें आपके सामने दिखा रहा हूँ। ये लगभग साढ़े तीन सौ तस्वीरें हैं। हर ब्लॉक पे जाके लोगों से राय शुमारी की, लोगों से पूछा कि मेजर इश्यूज क्या है उनके ब्लॉक पे, उनके तहसील पे, उनके डिस्ट्रिक्ट में मेजर इश्यूज क्या है। उस राय शुमारी से हमने चार धाम चार काम का कॉन्सेप्ट निकाला और उस कॉन्सेप्ट के तहत जब हम कहते हैं कि 500 के पार नहीं जाएंगे सिलेंडर के दाम, तो इसका अर्थ ये हुआ कि अगर आज की हम प्राइस माने देहरादून में सिलेंडर की प्राइस है नौ सौ अट्ठारह रुपये पचास पैसे, हम कहते हैं 500 के बाहर नहीं जाएगा तो मतलब चार सौ अट्ठारह रुपये पचास पैसे की सब्सिडी देंगे। टोटल इसका भार उत्तराखंड के बजट पे मात्र एक दशमलव एक प्रतिशत, वन पॉइंट वन परसेंट आता है। तो क्या उत्तराखंड की सरकार अपनी माताओं बहनों के लिए, उनको महंगाई से राहत दिलाने के लिए अपने बजट का एक दशमलव एक प्रतिशत खर्च नहीं कर सकती? उसी तरह चालीस हजार रुपये पाँच लाख परिवारों को देने का जो हमारा दूसरा चार धाम चार काम में जो दूसरा काम है, उसका इफेक्ट उत्तराखंड के बजट पे मात्र साढ़े तीन प्रतिशत आता है। जब हम कहते हैं कि चार लाख रोजगार का सृजन करेंगे, तो जो पिछले पांच सालों में कैपिटल आउटफ्लो हुआ है प्रदेश से, उसको वापस लाने का काम करेंगे और नया क्लस्टर्स बनाएंगे एमएसएमई के, फार्मा के क्लस्टर्स, आयुर्वेद के क्लस्टर्स, टूरिज्म को कैसे बढ़ावा देना है, इको टूरिज्म को कैसे बढ़ाना है, एडवेंचर टूरिज्म को कैसे बढ़ावा देना है, इसका सबके बारे में ब्लूप्रिंट तैयार है और उससे रोजगार के अवसर उत्पन्न होंगे। जब हम कहते हैं कि हर गांव हर द्वार स्वास्थ्य सुविधा मुहैया कराएंगे, तो टेलीमेडिसिन से कराएंगे, ड्रोन डॉक्टर के जरिए कराएंगे, बाइक एम्बुलेंसेस से कराएंगे, तो सारी तैयारी है।
गौरव जी, एक आखिरी सवाल यह है, क्योंकि आप उत्तराखंड में हैं और यहाँ पर लगातार राजनीति देख रहे हैं, तो पार्टियों से इधर और उधर होना, भाजपा ने साठ प्लस का नारा दिया है, कांग्रेस अपने आप को कहाँ देख रही है इस समय, क्योंकि आपकी भी पांच सीटें ऐसी हुई जिनको बदलना पड़ा।
देखिए, राजनीति में पॉलिटिकल पार्टीज निर्णय लेती है एक व्यक्ति के बेस्ट फिटमेंट के आधार पे। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ कि सचिन तेंदुलकर ओपनिंग करते थे, जब उनको फर्स्ट डाउन सेकंड डाउन उतारा गया तो वो इतने सक्सेस नहीं हुए। तो कोई व्यक्ति ओपनर अच्छा होता है, कोई व्यक्ति फर्स्ट डाउन अच्छा खेलता है, कोई बॉलर बॉलिंग की शुरुआत अच्छी करता है, कोई व्यक्ति जो, जो लास्ट के ओवर्स है वो अच्छे फेंकता है, कोई व्यक्ति मिडिल ओवर्स को अच्छा फेंकता है। तो बेस्ट फिटमेंट एक व्यक्ति का कहाँ पर होना चाहिए, उसका आधार होता है उसकी लोकप्रियता, उसका जनाधार, उसका क्षेत्र में कंट्रीब्यूशन, उसका पार्टी की नीति नियत और नेतृत्व में कंट्रीब्यूशन। इनके आधार पर निर्णय लिए जाते हैं और हमने निर्णय लिया है। मैं आपको पूरी जिम्मेवारी से हम्बल तरीके से एक बात कहना चाहता हूं कि कांग्रेस दो तिहाई से ज़्यादा सीटें जीतकर उत्तराखंड में सरकार बनाने जा रही है।
धन्यवाद गौरव जी हमसे बातचीत के लिए। तो सीधे तौर पर अगर बात करें तो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं गौरव बल्लभ और उनका ये कहना है कि इस बार कांग्रेस की सरकार उत्तराखंड में आने वाली है और चार धाम चार काम योजना के तहत कांग्रेस की पूरी कोशिश है कि इस योजना को जन जन तक लोगों के बीच कैसे वो अपनी बात को पहुंचा सके और इस बात का भरोसा लोगों को दिला सके। सहयोगी क्रिस्टोफर लॉरेंस के साथ रवि कैंतुरा, ABP Ganga, देहरादून।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।